खबरों वाले शेयर कौन से हैं, नतीजे अब तक इन कंपनियों ने कैसे प्रस्तुत किए हैं, इन सब पर बात करने के लिए मेरे सहयोगी अरमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अरमान, पहले तो बताइए बाजार बंद होने के बाद के नंबर्स कैसे रहे हैं कंपनियों के, क्या एनालिसिस है?
जी, सबसे पहले ICICI Lombard पर ध्यान रखिएगा। लोम्बार्ड पर अगर आप देखेंगे इनका जो जो हमारा अनुमान था उससे बेहतर नतीजा है। इनकी नेट प्रीमियम अर्न जो है वहाँ पे 18 परसेंट का उछाल है। वहीं अगर आप इनका एक्सपेंस रेशियो देखेंगे, एक्सपेंस रेशियो में भी गिरावट आई है, 30.7 परसेंट से गिरकर 28.8 परसेंट पर। वहीं कंबाइंड रेशियो जो हमारा अनुमान था 103.5 परसेंट का, वो घटकर वो बढ़कर 105.1 परसेंट आया है। एलटीटीएस ये भी हमारे जो अनुमान था उससे बेहतर नतीजे आए हैं। आय में लगभग साढ़े छह परसेंट की बढ़ोतरी, वही डॉलर आय में भी आपको दिखेगा लगभग तीन परसेंट की बढ़ोतरी और मुनाफे में भी लगभग आपको तीन परसेंट की बढ़ोतरी है। उसी के साथ साथ आप कैश में नतीजे देखेंगे तो Schaeffler India नतीजे बढ़िया आए हैं, आय लगभग 18 परसेंट बढ़ी है, मार्जिन में भी थोड़ा सुधार देखा गया, 17.8 परसेंट से बढ़कर 18.2 परसेंट आए हैं। अनंतराज यहां पर भी नतीजे बढ़िया है, हालांकि जो मार्जिन्स हैं वहां पर आपको कट देखा गया है। आय हालांकि 191 परसेंट बढ़ी है और मुनाफे में भी 128 परसेंट की बढ़ोतरी है, पर जो मार्जिन्स हैं, मार्जिन्स देखेंगे तो 12.8 परसेंट से घटकर 11.6 परसेंट पर आए हैं, माफ कीजिएगा 22.9 परसेंट से घटकर 15.3 परसेंट पर आए हैं। वहीं महिंद्रा सीआई ऑटोमोटिव की अगर आप बात करेंगे तो वहां पर भी आय लगभग 30 परसेंट बढ़कर आई है, मार्जिन्स वहां पर घट घटकर आए हैं 12.8 परसेंट से घटकर 11.6 परसेंट पर। और अंत में अगर आप बात करेंगे शेल्बी की, तो वहां पर अगर आप नतीजे देखेंगे तो आय 11 परसेंट बढ़ी है, मार्जिन्स में भी यहां पर सुधार देखा गया है 16.2 परसेंट से बढ़कर 18.3 परसेंट, उसी के साथ साथ मुनाफे में बहत्तर परसेंट की बढ़ोतरी देखी गई है।
ओके, चलिए, तो ये तो एनालिसिस रही उन कंपनियों की जिन्होंने कल बाजार बंद होने के बाद नंबर्स जारी किए हैं। अरमान, जरा बताइए आज के लिए महत्वपूर्ण ट्रिगर्स कौन से होंगे एंड स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन कहाँ है?
जी, नतीजों में निफ्टी में तीन बड़ी कंपनियों के नतीजे हैं, इसमें इंडसइंड बैंक, नेस्ले और अल्ट्राटेक सीमेंट है। एफ एंड ओ में भी आपको सात से आठ कंपनियों के नतीजे आते हुए दिखेंगे, जिसमें AU small finance bank, Havells, Navin fluorine ऐसी कंपनियां हैं जिन पर नतीजे आएंगे। S and P B S E indices में कुछ चेंजेस होने वाले हैं। S and P B S E five hundred और S and P B S E two hundred दोनों में से आरती इंडस्ट्रीज जो है बाहर हो जाएगा। 500 में संवर्धन मदरसन सुमी ऐड हो जाएगा और उसी के साथ साथ अडानी विलमार बीएसई 200 में ऐड हो जाएगा। हमारे प्रधानमंत्री आज डिफेंस एक्सपो में इनॉग्रेशन करेंगे। उसी के साथ साथ डेफ स्पेस इनिशिएटिव जो गांधीनगर में है वहां पर भी वो लॉन्च करने वाले हैं। पिरामल फार्मा जिसकी लिस्टिंग होने वाली है और वो ट्रेड टू ट्रेड रहेगा दस, दस ट्रेडिंग डेज के लिए। डीसी इन्फोटेक एंड कम्युनिकेशन जो एसएमई प्लेटफॉर्म से मेन बोर्ड पर आ जाएगा। एक्स डेट है कुछ stocks में जिसमें HCL Technologies interim dividend 10 का, आरती इंडस्ट्रीज जहां पे इश्यूअर अलॉटमेंट है एक शेयर जो आरती फार्मा लैब्स को चार शेयर्स आरती इंडस्ट्रीज के बदले।
प्रेस्टीज स्टेट प्रोजेक्ट्स पर अगर आप बात करेंगे तो यहाँ का इनका Q2 का अपडेट आया है, जिसमें उन्होंने कलेक्शंस जो बताए हैं वो 68 परसेंट बढ़कर आए हैं। वहीं एच एच वन में अगर पूरे एच वन की अगर आप बिक्री देखेंगे तो वहां पर आपको एक लगभग 130 परसेंट की बढ़ोतरी दिखी है। टेलीकॉम कंपनीज पर ध्यान रखिएगा क्योंकि इनका डेटा आया, आया है जिसमें रिलायंस जियो की अगर आप बात करेंगे उन्होंने लगभग 33 लाख ग्राहक जोड़े हैं। भारती एयरटेल ने लगभग 3.6 लाख ग्राहक जोड़े हैं और वोडाफोन आइडिया ने अगर आप हमेशा की तरह देखेंगे लगभग 20 लाख जो ग्राहक है वो गंवाए हैं। आईटीसी लिमिटेड कंपनी ने जो इनकी मदर स्पर्श बेबी केयर में और 16 परसेंट और हिस्सेदारी बढ़ाई है और अब इनकी हिस्सेदारी अब बढ़कर वहां पे 22 परसेंट हो गई है और ये जो है thousand compulsory convertible preference shares है उसके बदले जो है किया गया है। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड म्यूनिशंस इंडिया के साथ इन्होंने एमओयू किया है और ये एमओयू का इंडियन डिफेंस और एक्सपोर्ट मार्केट में आवश्यकताओं के लिए जो है उन पॉसिबिलिटीज के लिए जो इन्होंने एमओयू किया है। और अंत में जील का फंड एक्शन है जिसमें नोमुरा इंडिया ने लगभग 63 लाख शेयर्स जो हैं वो लगभग 264 के भाव के आसपास खरीदे हैं।
चलिए अरमान, बहुत शुक्रिया आपका वो पूरी डिटेल्स दर्शकों के सामने रखने के लिए।